अगर आपके अंदर जज्बा हो कुछ करने का, कुछ कर गुजरने का, तो आप अपनी मंजिल को आसानी से पा सकते हैं और साथ ही साथ उन तमाम लोगों को एक नया अंजाम आयाम दे सकते हैं जिनके पास कोई मार्गदर्शक नहीं होता है, कोई मार्गदर्शन नहीं हो पाता और जिसकी वजह से कहीं ना कहीं उनके जो टैलेंट होते हैं, उनकी जो प्रतिभाएं होती हैं वो पीछे रह जाती हैं। लेकिन जिस तरह से अगर बात करें तो एक ऐसी हस्ती से आज हम आपको मिलाएंगे जिन्होंने बॉलीवुड इंडस्ट्री में तो काम किया है, लेकिन उन तमाम ऐसे ग्रामीण बच्चों को एक नया प्लेटफॉर्म देने का काम किया है जिनके लिए कोई मार्गदर्शक नहीं होता था और उन्होंने शुरुआत की all India cricket premier league की, जिसके तहत वो पिछले आठ सालों से काम कर रही हैं और कई सैकड़ों बच्चों को उन्होंने एक नया अंजाम दिया है। क्योंकि अगर बात करें तो आज हर कोई बच्चा युवा क्रिकेट की तरफ आकर्षित होता है, क्योंकि आप देखते हैं तो जो है विश्व कप होता है, आईपीएल होता है, लेकिन जिस तरह से अब ऑल इंडिया क्रिकेट लीग की तरफ ब-, बात करें तो लगातार बच्चों को एक नया आयाम देने की कोशिश कर रही हैं Chahat Khanna जी। उनसे मिलते हैं। चाहत जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका in24news में।
Thank you.
चाहत जी, अगर बात की जाए बॉलीवुड से, बॉलीवुड में आपने कई सारी मूवी की, कई सारे एल्बम किए, उसके बाद क्रिकेट का धुन कैसे सवार हुआ आपको?
अ, सर मैं बताना चाहूँगी कि मेरी अ, जो फ़ील्ड रही है स्टार्टिंग से ही मैं स्पोर्ट्स में रही हूँ। मैंने काफ़ी फुटबॉल खेला है, javelin, shot put, discus throwing, मैंने सारे गेम प्ले किए हैं, तो मेरी रुचि स्पोर्ट्स में ज़्यादा रही है।
स्पोर्ट्स में ज़्यादा रही है। जैसे आपने शुरू किया आईपीएल तो लोगों की जुबान पे है, अभी आपने all India cricket premier league शुरुआत की है, उसको किस तरह से आपने आठ साल, जैसे आपने बताया कि आठ साल पहले आपने शुरुआत की थी, कब मन में ख्याल आया कि हम ग्रामीण बच्चों को एक नया प्लेटफॉर्म दें?
हाँ जी। सर एक्चुअली अ, ऐसा है कि मेरे जो डैड हैं वो बचपन से, यानी मैंने अपने डैड को बचपन से देखा है सोशल कर, अ, सोशल वर्क करते हुए, तो मैं, मुझे बहुत अच्छा लगता था सोशल वर्क करते हुए, यानी गरीबों को खाना खिलाना, गरीबों को पप-, कपड़े प्रोवाइड करने हैं, काफ़ी चीज़ है। तो कहीं ना कहीं चीज़ें ये जब मुझे प्लेटफॉर्म मिला कि नहीं मुझे ये चीज़ें करनी है क्रिकेट से रिलेटेड, और वैसे भी मैं स्पोर्ट्स से बिलोंग करती हूँ, तो हमारी ये जो संस्था है ऑल इंडिया ग्रामीण क्रिकेट लीग, तो ये आठ साल पुरानी संस्था है और उन बच्चों के लिए है जिन बच्चों के लिए टैलेंट तो है लेकिन वो दिखा नहीं सकते, या शायद फैम-, अ, फैमिली उनके, अ, फाइनेंशियली वीक है और सपोर्ट नहीं कर सकती। तो हमने ये प्लेटफॉर्म उन बच्चों को दिया है कि जो अपना टैलेंट दिखा सके और ग्रामीण डिस्ट्रिक्ट, यूनिवर्सिटी और, अ, इंटरनेशनल लेवल, नेशनल लेवल तक हम बच्चों को ले जा रहे हैं। तो अभी जो हमने एट ईयर से पूरा जो काम, अ, स्टार्ट किया है और जो बच्चे सेलेक्ट हुए हैं, जितने भी हमने टीम वर्क्स में काम कराया है, blue team, yellow team, green team, इस टाइप से हमने, अ, बच्चों को प्लेटफॉर्म दिया है और ग्रामीण में भी खेला है, डिस्ट्रिक्ट में भी खेला है, यूनिवर्सिटी खेला है, नेशनल खेला है। अब हमारी टीम इंटरनेशनल लेवल में जा रही है रशिया पे और इंडिया को रिप्रेजेंट करेगी।
आपने कहा ब्लू टीम, रेड टीम, ऐसे टीमों का सिलेक्शन किया है, लेकिन अगर बात की जाए जब आठ साल पहले इस लीग की आपने शुरुआत की थी, कितनी कठिनाइयाँ आई? क्योंकि सिलेक्शन करना, जैसे आपने पहले ही कहा कि कई बार ऐसे बच्चे होते हैं जिनके पास टैलेंट तो होता है, लेकिन कहीं ना कहीं फाइनेंशियली प्रॉब्लम, कहीं पर फैमिली प्रॉब्लम की वजह से वो आगे नहीं जा पाते। उन बच्चों को किस तरह से आप लोगों ने सिलेक्शन की क्या प्रक्रिया रखी थी, कैसे सिलेक्ट करते थे?
सर एक्चुअली ऐसा है कि जैसे गरीब बच्चे हैं, फाइनेंशियल तो डेफिनेटली पेरेंट्स सपोर्ट नहीं कर सकते, तो हम उन बच्चों का हर, हमारी जो टीम है 22 स्टेट्स में फैली हुई है, तो हमारी टीम उन बच्चों का सिलेक्शन करती है, ट्रायल लेती है। अगर वो बच्चे टैलेंटेड हैं, वो डिज़र्व करते हैं जाना, तो हम उनका पासपोर्ट और सारी चीज़ें जो हमारी उस संस्था हमारा उनका खर्चा उठाती है सर।
उनको खर्चा उठाती है, लेकिन 22 स्टेट आप बता रहे हैं कि 22 स्टेट में आपके जो है लोग फैले हुए हैं, आपकी टीम काम कर रही है। अगर हम बात करें तो इन आठ सालों में कितने बच्चे अब तक आपके कांटेक्ट में आए और कितने बच्चों को आप लोगों ने अब तक प्लेटफॉर्म दिया है?
हर 22 स्टेट से सर हमारे पास अब तक के सिक्स सेवन थाउजेंड बच्चे आ चुके हैं और काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स है और वो काफ़ी हैप्पी हैं इस चीज़ को, उनको अच्छा प्लेटफॉर्म मिला है। उनके पेरेंट्स हमारे संस्था के लिए काफ़ी ब्लेसिंग करते हैं कि हमें हमारे बच्चों को अच्छा एक प्लेटफॉर्म दिया है।
अचल जी, अगर बात की जाए बॉलीवुड, आज हर कोई लड़की बॉलीवुड की तरफ आकर्षित होती है कि हमें एक्टर बनना है, मॉडल बनना है, लेकिन आपने बताया कि आपके पिताजी सोशल वर्क करते थे, आपने भी सोचा कि सोशल वर्क करूं, लेकिन जिस तरीके से आज बात की जाए तो बॉलीवुड छोड़ के कहीं ना कहीं आप स्पोर्ट में, आप बताइए कि फुटबॉल खेलती थी आप, क्रिकेट को क्यों चुना?
क्रिकेट एक्चुअली सर जो चीज़ें मैं नहीं कर पाई हूँ तो मैं चाहती हूँ कि जो टीम में मैं हूँ ऑल इंडिया ग्रामीण क्रिकेट लीग में, तो कहीं ना कहीं मेरे सपने इनके थ्रू पूरे हो रहे हैं और मुझे बहुत अच्छा लगता है, मुझे बहुत दिल से खुशी होती है कि मैं कुछ ऐसे बच्चों के लिए अच्छा कुछ कर सकूँ और वो इंडिया को रिप्रेजेंट करें, और इससे बड़ा काम तो हो ही नहीं सकता।
ये सवाल मेरा इसलिए था क्योंकि आप फुटबॉल प्लेयर थी, आप बोली मैं फुटबॉल खेलती थी, स्पोर्ट्स से बिलोंग करती हूँ, तो लोग अक्सर देखा गया कि जिस खेल को ज़्यादा रुचि से खेलते हैं लोग उसी में आगे बढ़ते हैं। तो आपने जो है फुटबॉल को छोड़ के बॉलीवुड इंडस्ट्री की बात करें, वहाँ से हट के आपने जो है लोगों के लिए क्रिकेट ही क्यों चुना?
सर क्रिकेट इसलिए चुना कि ज़्यादातर जो बच्चों में, मेल बच्चों में रुचि है वो क्रिकेट की है और क्रिकेट इतने दिल से खेलते हैं, तो मैंने कहीं हमारी पूरी टीम ने सोचा कि ग्रामीण बच्चे अगर इंडिया को रिप्रेजेंट करेंगे तो वो ऐसी चीज़ होनी चाहिए, ऐसा एक प्लेटफॉर्म होना चाहिए, ऐसा गेम होना चाहिए ताकि वो ज़ुप करके उड़ जाए। तो हमने एक लीग कराई थी जो खालसा कॉलेज में हमने कराई थी दिल्ली पे, तो वहाँ पे जो बच्चे टैलेंटेड निकले हैं, तो जो रुचि है उनके दिल में स्पोर्ट्स में क्रिकेट खेलने के लिए, तो हमने ये सोचा ही नहीं था कि इस लेवल में उनको वो इंडिया को रिप्रेजेंट करने के लिए इतनी रुचि रखते हैं, क्रिकेट के लिए इतनी लगन रखते हैं कि नहीं सर मैं करना चाहूँगा, प्लीज़ मुझे एक चांस दीजिए। तो हमने इन बच्चों को बहुत अच्छा चांस दिया और कहीं ना कहीं ऐसा मेरी फैमिली में मेरा ब्रदर है और मेरे काफ़ी फैमिली मेम्बर्स हैं जो क्रिकेट में रुचि रखते हैं। मैंने कहा नहीं स्पोर्ट्स तो is good और इसी में हम काम करेंगे सर।
जैसे आपने बताया कि खालसा कॉलेज में जब आपने एक टूर्नामेंट रखा जिसमें लोगों ने, कई बार ऐसा भी होता है कि बच्चे तो आते हैं लेकिन पेरेंट्स जो है काफ़ी पढ़ाई को लेकर काफ़ी परेशान होते हैं कि अगर बच्चा खेलने में बिजी हो जाएगा तो पढ़ नहीं पाएगा। इन उन पेरेंट्स को किस तरह से संदेश देंगी?
सर मैं उन पेरेंट्स को ये संदेश देना चाहूँगी कि अगर आप अपने बच्चे को थोड़ी-सी फ्रीडम ना दें और अगर कंजस्टेड ऐसे लाइफ है, अगर उन्हें घर पे ही कैद करके रखेंगे बच्चों का टैलेंट दिखेगा नहीं। तो कहीं ना कहीं बच्चों को उनके पेरेंट्स ने सपोर्ट करना चाहिए और अप्रिशिएट करना चाहिए कि जो हमारा बच्चा कर, आज स्पोर्ट्स को लेके हमारा इंडिया टॉप लेवल पे है और जितने भी फीमेल हैं और जितने भी मेल हैं तो काफ़ी लोगों ने मेहनत की। अभी आपने देखा होगा छत्तीसगढ़ में जो फर्स्ट रनिंग पे आई हुई है वो भी लेडी ही है। तो ये जो मैचेस हैं हम बच्चों को ये नहीं कहेंगे कि आप अपनी पढ़ाई छोड़ के इसमें ध्यान दीजिए, लेकिन जो आपका पार्ट टाइम होता है, जो आप जिसमें इंटरेस्टेड है। आजकल की फैमिली ये ये करना चाहती है कि जिस बच्चों को टैलेंट ही नहीं है आप उसमें उनको माइंड डाइवर्ट कर रहे हैं, तो ऐसे बच्चे काम नहीं कर सकते। अब आप बच्चों से पूछिए एक बार कि आप क्या चाहते हो, आपका टैलेंट किसमें, आपकी रुचि किसमें। तो जिसका जो बच्चे में टैलेंट है और जो करना चाहते तो पेरेंट्स को उसमें सपोर्ट करना चाहिए और उनको अप्रिशिएट करना चाहिए।
आठ साल पहले जब आपने इस लीग की शुरुआत की थी तो कहाँ से की थी और आज आठ साल बाद आप अपने आप को कहाँ देखती हैं?
जब मैंने अ, सर शुरुआत की थी स्टार्टिंग में तो मैं एकदम डाउन थी और धीरे-धीरे कहीं ना कहीं गरीब लोगों की, गरीब बच्चों की ब्लेसिंग है, जिन लोगों के लिए मैं छोटा-सा कहीं ना कहीं अ, कर सोशल वर्क करती रहती हूँ, तो मुझे बहुत अच्छा लगता है, शायद उनकी दुआ है और ऐसे काम करती हूँ तो उससे आगे बढ़ रही हूँ सर।
टीम की अगर बात करें तो किस तरह से टीम के लोग, किस तरह के लोग जुड़े हुए हैं आपसे टीम से और किस तरह से जो है वो काम कर रहे हैं? क्योंकि कहा जाता है किसी भी मुकाम को पाने के लिए टीम वर्क होना बहुत ज़रूरी होता है।
सर हमारी जो टीम है बहुत मेहनती है और ना हमारी टीम अ, हम अपनी टीम को पेमेंट प्रोवाइड करते हैं, ना ही हम अपनी टीम को ये चीज़ें दी हुई है, कोई सुविधा नहीं दी हुई है हमने। हमने सिर्फ सोशल वर्क में हमारी जो टीम जुड़ी है बहुत मेहनती है। सबके दिल में एक ही चीज़ है कि नहीं हमें गरीब बच्चों के लिए करना है, क्योंकि उनके जो पेरेंट्स हैं उनको फाइनेंशियल सपोर्ट नहीं कर रहे हैं। तो हम ये चाहते हैं कि हमारी जो टीम है अपने जेब से पैसा लगा करके उन बच्चों को लेकिन इंटरनेशनल लेवल में देखना चाहती है। तो यही बस कोशिश है कि हमारी टीम लगातार मेहनत कर रही है और इसके बहुत जल्दी मैं इन नेक्स्ट मंथ तो टीम हमारी निकल रही है रशिया, तो बहुत जल्दी रिज़ल्ट अच्छा होगा।
बात की जाए तो आज देश में पढ़ेगा इंडिया और खेलेगा इंडिया बढ़ेगा इंडिया का नारा दिया गया था, खेलो इंडिया नारा दिया गया था। सरकार की अगर बात करें तो लगातार सरकार जो है स्पोर्ट पे जो है अपना ध्यान केंद्रित कर रही है, खेल की तरफ आकर्षित कर रही है लोगों को। ऐसे में आपकी प्रीमियर लीग की अगर बात करें तो सरकार की तरफ से कोई योजना या कोई ऐसा लाभ मिलता दिखाई देता है?
जी बिल्कुल अ, हमारी अ, जो संस्था है ऑल इंडिया ग्रामीण क्रिकेट लीग तो इन गवर्नमेंट के भी अप्रूवल्स आए हुए हैं इसमें और स, सरकार ने भी काफ़ी सपोर्ट किया हुआ है। और हम यही अपील करते हैं हमारी गवर्नमेंट से कि अगर हम उनसे लेटर ले रहे हैं या कुछ चीज़ें हैं वो हमें सपोर्ट कर रहे हैं, वो हमारे लिए नहीं है, उन बच्चों के लिए, उन बच्चों के कॉन्फिडेंट के लिए है कि इस टाइप के लोग, पॉलिटिक्स लेवल के लोग भी हमारी टीम में जुड़े हुए हैं, तो उन बच्चों के लिए उनका माइंड डाइवर्ट करने के लिए कि उनका कॉन्फिडेंट बढ़े कि नहीं, हम जिस टीम में जुड़े हुए हैं वो टीम बहुत अच्छे लेवल की है और हम अच्छे प्लेटफॉर्म पे है और हमें आगे अच्छा प्लेटफॉर्म मिल रहा है, गलत जगह नहीं है। तो इस टाइप से सारे लोग जुड़े हुए हैं सर। और धीरे धीरे मैं अभी तो क्या बोलूँगी आपको, बस धीरे धीरे पता चलेगा।
चाहत जी, सवाल ये है कि गवर्नमेंट से आपने कहा, लेकिन अगर बात की जाए आपकी फैमिली को लेकर, हाँ जब आपने बॉलीवुड में एंट्री मारी होगी तब भी अक्सर देखा जाता है कि लड़कियों को लोग रोकते हैं कि बॉलीवुड में मत जाओ, लोग ये बाहर घर से मत जाओ। ऐसे में आपको किस तरह से फैमिली सपोर्ट रहा, क्योंकि आपने बॉलीवुड में भी काम किया, अब खेल में एक नया आयाम छोड़ रही हैं?
सर मेरी फैमिली तो बहुत फ्रैंकली रही है। मेरे डैड मुझे बहुत सपोर्ट किया है। वो जब मैंने स्पोर्ट ज्वाइन किया था, मेरे डैड कोल माइंस में इंचार्ज रह रह चुके हैं और मेरे डैड का नाम है चुन्नी लाल। तो मेरी फैमिली बहुत फ्रैंकली है, उन्होंने बहुत बच्चों को अथॉरिटीज़ दी है कि जब तक आप घर से नहीं निकलोगे तो आगे नहीं बढ़ोगे, लोगों को फेस नहीं करोगे तो कुछ सीखोगे नहीं। तो हमारे पेरेंट्स ने मेंटली, फिज़िकली, फाइनेंशियली सभी चीज़ों में सपोर्ट किया है और thanks to God कि वो हमारे पेरेंट्स से जो इतनी अथॉरिटीज़ दी है हमें कि आप आगे बढ़ो, हम आपके साथ हैं।
हमारे दर्शकों को किस तरह से संदेश देंगी, और दूसरा सवाल ये है कि किस तरह से लोग आपसे जुड़ना चाहें, जो बच्चे हैं जिन जिनकी प्रतिभाएं हैं, जो खेलते अच्छा हैं, उनको कोई आयाम या मुकाम नहीं मिलता है, उनके लिए किस तरह से आपसे कांटेक्ट कर सकते हैं, आपकी वेबसाइट के थ्रू या कैसे जो है अगर आपकी लीग से जुड़ना चाहें तो कैसे जुड़ सकते हैं?
सर हमारा ऑनलाइन एक फॉर्म है ऑल इंडिया ग्रामीण क्रिकेट लीग, तो आप हमें टैग कर सकते हैं गूगल में, फेसबुक में, इंस्टा में और ऑल इंडिया ग्रामीण क्रिकेट लीग में आप जा कर के वेबसाइट में आप टिक करेंगे तो आप डेफिनेटली ज्वाइंट हो जाएंगे।
अभी तक जो बच्चे जा रहे हैं रसिया, कितने बच्चों की टीम जा रही है आपकी?
सर टेन बच्चों का सिलेक्शन हो चुका है, टेन बच्चे निकल रहे हैं।
तीन बच्चे जा रहे हैं। ऐसे में अगर बात की जाए तो जिस तरह से Chahat Khanna ने एक नई शुरुआत की, आठ साल पहले एक सजोया कि हमें कुछ करना है, उन बच्चों के लिए करना है जो ग्रामीण इलाके में रहते हैं, जिनके पास कोई प्लेटफॉर्म नहीं है, उनको प्लेटफॉर्म देने की कोशिश की है Chahat Khanna ने। एक सवाल कहीं ना कहीं Chahat Khanna जी, जिस तरीके से अगर बात करें बॉलीवुड की, बॉलीवुड में किस तरह का मुकाम आपने छुआ अब तक और कब बॉलीवुड में एंट्री की आपने?
सर मैंने eight years last eight years पहले मैंने मुंबई में एंट्री की थी, जब तो मुझे गलियों के रास्ते भी नहीं पते थे और कम से कम दो साल मेरे को गली ढूँढने में नहीं, ये रास्ता यहाँ से है। मैंने बहुत मेहनत की है, मेरा काफ़ी मेहनत की है इसमें और काफ़ी हार्ड जर्नी रही है। मैं इंडस्ट्री में किसी को नहीं जानती थी या मेरा फैमिली बैकग्राउंड इंडस्ट्री का नहीं है, तो मैंने इंडिपेंडेंट जो किया इंडिपेंडेंट है और जो है मेरी फैमिली सपोर्ट है सर।
क्या कहें उन तमाम लोगों को जो बॉलीवुड में आते हैं और बेचारे हमेशा परेशान रहते हैं, उनको एक नया मुकाम मिले, लेकिन कहीं ना कहीं वो स्ट्रगल पे ही रह जाते हैं, उनके लिए क्या संदेश है चाहत का?
मैं सब लोगों को यही संदेश देना चाहूँगी, मेहनत करिए, कहीं ना कहीं ऊपर वाले ने आपका नसीब तो लिखा ही होगा जो आपको मिल जाएगा। आज मैंने एट इयर्स अपना इंडस्ट्री में टाइम दिया है, तब जाके मैं इस लेवल में हूँ। तो मेहनत बोलती है और मेहनत कभी आप मेहनत करते हो तो वो कभी हार नहीं होती और मेहनत का फल मीठा होता ही है, बस लगे रहो, मेहनत करते रहो। तो सर हम इसमें ये चीज़ें करते हैं कि जो हमारी संस्था है, तो सबसे पहले उनके जो पेरेंट्स, बच्चों के पेरेंट्स होते हैं, तो हमें उन्हें समझाते हैं कि नहीं, जिस प्लेटफॉर्म पे हम आपके बच्चों का सिलेक्शन कर रहे हैं, तो पहली बात तो वो सेफ़ है, कोई टेंशन नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं। फाइनेंशियल की बात आती है तो हमारी संस्था उनको फाइनेंस करती है। टैलेंट है, हमारी संस्था गरीब बच्चों के लिए बनी हुई है, गरीब बच्चों की हेल्प करने के लिए बनी हुई है, जिसके पास टैलेंट है लेकिन पैसे नहीं है। लेकिन हम उनके पेरेंट्स को यही चीज़ें समझाने की कोशिश करते हैं कि आप अपने बच्चे को निकालिए। संस्था और कोई चीज़ें ऐसी होती है जो संस्था भी सपोर्ट कर रही होती है, बच्चे के पास टैलेंट है तो गवर्नमेंट भी सपोर्ट करने के लिए रेडी हो जाती है। और कोई लोग ऐसे भी होते हैं जो एक्सपॉन्सर होते हैं, जो बच्चों को सपोर्ट करने के लिए रेडी हो जाते हैं। तो हम चीज़ यही चीज़ें चाहते हैं कि आप अपने बच्चों को घर पे ना रखें, अगर टैलेंट है तो अपने बच्चों को टैलेंट दिखाने का मौका दीजिए।
लगे रहो, मेहनत कर रहे रहो, क्योंकि मेहनत करने वालों की कभी हार नहीं होती है और जो अपने मुकाम, अपने टैलेंट को लेकर हमेशा दृढ़ संकल्प रखते हैं कि मुझे ये करना है, वो कभी पीछे नहीं आते हैं। जिस तरह से आठ साल पहले चाहत ने एक सपना देखा था कि ग्रामीण बच्चों को एक नया आयाम देंगी, साथ ही अपनी इंडस्ट्री की बात करें बॉलीवुड में भी उन्होंने आठ साल पहले ही जो है एंट्री की थी, आज वो एक अच्छा मुकाम पर है। लेकिन जिस तरीके से बात करें आज जो है ग्रामीण बच्चों को लेकर सरकार लगातार योजनाएँ तो बनाती है, लेकिन क्या वो योजनाएँ उन बच्चों तक पहुँचती है? लेकिन जिस तरह से चाहत ने एक शुरुआत की कि बच्चों को जो है एक मुकाम दिया जाएगा और धीरे-धीरे शुरुआत तिनके तिनके से कर कर आज एक बड़ा जो है सपना तैयार हो चुका है और अब उनकी टीम को इंटरनेशनल लेवल पर चुना गया है और उनकी टीम रसिया जा रही है, वहाँ पर भारत को प्रेजेंट करेगी। कैमरामैन देवानंद सिंह के साथ Pradeep Sharma, in 24 news, Mumbai.